दोस्तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ पतले दस्त यानि लूज मोशन की समस्या को ठीक करने का घरेलू उपाए दस्त की विमारी किसी को भी हो सकती है दस्त के कारण व्यक्ति का स्वास्त्य कमजोर हो जाता है अगर समय पर दस्त को नहीं रोका गया तो होस्पिटल जाने की नोबत भी आ सकती है इसलिए आम तोर पर जब भी किसी को दस्त की समस्या होती है तो व्यक्ति सबसे पहले प्रशानी का सामना भी करना पड़ता है तो बीना किसी देरी के जानते हैं एक ऐसा ही चमतकारी घरेलूनुसका जिसके इस्तिमाल से आपकी ये समस्या जड़ से खत्म हो जाएगी इसके लिए आपने लेनी हैं चाय पत्ती जो की आप घर में चाय बनाने में इस्तिमाल करते है दस्त की समस्या में हमें इसका इस्तिमाल करना कैसे है ये भी मैं आपको बता देता हूँ इसके लिए हमें लेना है एक गिलास ताजा पानी और एक चम्मच चाय पत्ती और इस चाय पत्ती को मूँ में डाल कर आपने उपर से ये पानी पी लेना है आपने हैं उपाई, सुबै, दोपेर और शाम के समय करना है इस नुस्खे को पहली ही बार में लेने से आपके पतले दस्ट की समस्या जड़ से खत्म हो जाएगी और तीन से चार बार करते ही आपके दस्ट बिलकुल ठीक हो जाएगी इसके अलावा जब भी आपको दस्ट लगे तब आपने धुली हुई मूं की दाल की खिचड़ी बना कर खानी है यह जल्द ही पच जाती है और दस्ट की समस्या में काफी आराम करती है तो दोस्तों आपको हमारी जानकारी कैसी लगी प्लीज अमें नीचे दिए कमेंट पोक्स में जरूर बताएं और ऐसी ही नए नए वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें भन्यवाद